हाई मैं हूँ जोया खान और आप मुझे देख रहे हैं वोश्पूरी बाते पे सेम बात राजनीती में भी है कि यही इच्छा होती है कि जब आप जनता के बीच में जा रहे हैं तो उनके लिए आप ऐसा क्या कर पाते हैं उनके लिए कि वो जो है आपको एक अच्छे नेता के रूप में देख पाएं और वो चाहें कि आप बार-बार उनके बीच में आए यह जानने की कोशिश करता हूं उससे मैंने यही जाना है कि यह जो नागरिकता संसोधन बिल आया है वो भारत के किसी भी नागरिक के हक अधिकार को चिनने का काम नहीं करेगा और नहीं किसी को दिक्कत लाएगी कुछ लोग हैं जो राजनीती बस लोगों में गलत मैसेज भेज के उनको भड़का रहे हैं उनको गुमराह कर रहे हैं कि भाई तुमको यहां से निकाल दिया जाएगा तुम्हारा अधिकार छिन लिया जाएगा इस तरह की बाते फैला के लोगों में अविश्वास पैदा क्या है वैसे हर नागरिक का यह धर्म है करता है कि पहले समझो उसको जानों कि यह जो भी लाया है उससे आपका कुछ नुकसान होने वाला है या ऐसे ही आप किसी के कहने पर जो है रोड पर उतर गए और देश की संपत्ति को नस्ट करने लगे तो वो ठीक नहीं है मुझे आप पहले जानकारीया करने जयाएं कि यह पर आप जाहें कि और आप सच में हुआ में नहीं है तो आप कहीं भी बहुत आराम से लह सकते हैं तो मुझे लगता है Big Boss का घर हो या आपका घर हो कहीं पे भी जैसा खिसारी जी भी कहे थे तो मुझे अच्छा लगा उनका जो वह हैं जैसा उनका नेचर वह रहे उन्होंने ऐसा कोई काम नहीं किया कि जिससे वह कुछ और बनने की कोशिश करें तो मुझे लगता है कि वो जो फॉर्मेट है विग बॉस का उस फॉर्मेट में जिस तरह का इंटर्टेन्मेंट निकल के आना चाहिए उसके लिए वहां लड़ाई करना पड़ेगा जगड़ा करना पड़ेगा आपको हर बात पर जो है अपना पक्ष रखना पड़ेगा हम लोग इस तरह के व्यक्ति हैं चाहिए मैं हूँ चाहिए हमारा नेचर यह है कि आप कुछ गलत बात कर रहे हैं तो कर लीजिए हमको से हमेला नासते हैं और उन्होंने उसमें बहुत सारा मिर्ची बहुत सारा नमक डाल कर debatedे हैं अपने हिसाब से ललने ने संसिंदी इसन था कि आप यह नस्ते को खराब कर दिया है मुझे मालूम नी है मेरे टेबल पकर आया मैंने अपना जब थोड़ा नमकीन लगा थोड़ा तीख लगा रेने खालिया है को फुरवसी भी वहां से देख रहे हैं कि नियुक्त अब भूर्शी नमक पुरा किस लफड़ा हुआ नहीं तो बाद में अव लोग बोले कि आपको जो नास्ता दो बिगाड़ा गया था तो बात इतनी सी है कि आप जब आपका वो नेचर ही नहीं है कि आप घर में चिलाते तो अब बाहर कैसे चिलाओगे पोई उस तरह से थे आप और यह लोग उस पॉर्मेट में इंटरेंड करना जानते वहां क्या है उसे मतलब देखा और nessinal कोप्पिल केस्ते बहुत तरह नहीं किया आता है हम में इसके सैंनी कासे जाथी आप अर्चना जी से भी ज़्यादा यहांसी हैं, क्या भोलेंगे आपके क्या करना जाएंगे, बहुत मजा रहा हुआ है, यह हमारा प्रोजेक्ट एक फिल्म निरहुआ दालीडर, परचिस जुगात की जबना, अच्छा, मैं शुधाकर मिश्रा, अंबेकापूर से, 36 गर, और हम अब एक फोटो, शरी, अपना फिल्म सुट कर रहे हैं, निरहुआ दालीडर, जिसकी हमारी सुटिंग जो है, तो मैं सुटिंग फिल्म की हुई है, आजमगड में, आजमगड बनारस, लखनौ से, और अभी हम मुंबई में, अरनाला गुरिज में, अपना गानी की सुटिं सुटिंग कर रहे हैं. अब यह नेता के तोर पे नहीं है इसके बाद जो है इनका इन्डरसिब का रोल आता है इस्टार्टिंग में जो है तो एक आम अनाकरिक करें अब जान दी है हलाकि एक इलेक्शन में खरे हुए एक मैसकर मेता कर अपर जुन्दगी में जी तो क्या करने में इनको फाइडा हो गया दर्सक इनको काफी वहां पसंद किये हैं आजमगड में इन्होंने मतलब सांसत के लिए चुनाओ लड़ा था और काफी अच्छे बोट् अब बाते चल रही है और जल्दी हम लग कुछ फिल्मे लेकर आ रहा हैं जल्दी हम लग कुछ फिल्मे लेकर आ रहा हैं जाए